अबस्कार खबर एक्स्पूस में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ खुश्यत्री 2019 लोकसब चुनावों से पहले मोधी सरकार ने किस्दानों को बड़ा तौफा दिया है अब समाने धान का सुबर्थन मूले 1550 रुपे से बढ़कर 1750 रुपे और एक रेट धान का मूले 1590 रुपे से बढ़कर 1790 रुपे प्रतिकों इंटल हो गया है और सबसे जादा रागी की MSP 52.5 फीज़ी बढ़ाए गई है जवार की MSP में 42.8 फीज़ी और मूम में 25.1 फीज़ी बड़कर फैसला लिया गया लेकिन तूर की MSP में सिर्फ 4.1 फीज़ी और उरद में 3.7 फीज़ी बड़कर फैसला लिया गया दिल्ली की आम आधमी पार्टी सरकार उब राज़ेपाल के बीच और पहसला लेने डिल्ली में पैसला लेने केलिए सोतंत्र नहीं है LG को कैլिलोट के सलागे रुसार ही काम करना होगा सुप्रून कोट ने साफ कर दिया है कि दिल्ली को पूर्ण राज्रे का दर्जा मिलना मुम्किन नहीं है और चीफ जेस्टिस दिपक मिश्रा ने टिपनी करते हुए कहा है कि उपराज पाल को दिल्ली सरकार के साथ मिलकर काम करना चाहिए पुलिस जमीन और पबलिक आफर के अलावा दिल्ली विदान सबा कोई भी कानून बना सकती है राजपाल शाचन लगने के बाद पहली बार ग्रह मंतरी राज़ुनाद सिंग्ग दो दिन के जमो कश्मीर दोरे पर जाएंगे बता दे राज़ुनाद सिंग्ग की यात्रा कल से शिरू होगी ग्रह मंतरी इस दोरान जमो कश्मीर की सुरक्षा का जाएज़ा लेंगे आपको बता दे इस दोरे पर ग्रह मंतरी राज़ुनाद साशन में चल रहे राज़ुनाद सिंग्ग की सुरक्षा एस्तिती की समिच्चा भी करेंगे जिसके साथ ही शुकरवार का अमर्नाद भी जाएंगे ग्रह मंतराले के एक अधिकारी के मताबिक ग्रह मंतरी राज़पाल एनन वोवरा प्रशासन एफ्सरक्षा एजेंसियों के शिर्ष अधिकारियों से भी मलाखात करेंगे अबनाथ में भूसकलन की वज़र से बालटाल रूट के बरारी मार्ग पर पांच यात्री की मौत हो गए और तीन घाल हो गए हैं बतादे कि अबनाथ यात्र इस बार खराब मौसम के चलते कई बार पर भावित हुई है वहीं एक पर इस ऑफिसर ने बताए कि बालटाल में रेल पत्री और बरारी मार्ग लेंड स्टाइल की वज़ह से दुर्गटना हुई है उन्होंने बताए कि पांच लोगों की मौत होगे जिसमें चार पुरुश एक महिला शामिल है अधिकारी का कहना है कि अमर्नाथ में भूस्करन की वज़ह से रेल पत्री और बरारी मार्ग लेंड स्लाइट की वज़ह से इस दुर्गटना मही मौत को और गायल लोगों की पहचान अभी तक नहीं हो पाई है शवो को बालटाल अस्पताल लाया जा रहा है वहीं बताया जा रहा है कि पुलिस रक्षा एजन्सी और मेडिकल रिस्पांस टीम कोई तरह से अलर्ट है जन जागरन अभीहान के तहत सांसर राज़कमर सेनी आर्जस अफीदों का दौरा करेंगे अभीहान के तहत सांसर राज़कमर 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 के राश्ट्रे कारकारणी की बैटक होगी बैटक में राश्ट्रे किसान अंदूलर की रूपए थियार की जाएगी और इस बैटक में देश भर की 1321 गयर राजुनीतिकस किसान संगठन शामल होंगे साथ ही हर्याना से भी कई किसान संगठन बैठक में शुरकत करेंगे आपको बता दे कि किसान स्वामिनाथन आयो की रिपोर्ट लागो करने और मुआफ़स जैसी कई मांगों को लेकर अंधूरन की तियारी कर रहे हैं इस पहले भी किसानों ने दस दिनों के देश व्यापी बंद का आहवान किया था जिसके तहर किसानों को मंडी तक जानी से रोका गया हर्याना के पूरों मंत्री और कॉंग्रेस्टी नेता कृष्ण मूर्ती हुडा ने सरकार पर आरोफ लगाती वे कहा किनके बेटे को जान बूच कर वेत मंत्री आवास पर आघजिनी के केस में फसाया है साथ ही उनों ने ये भी कहा कि जिन लोगों का आघजिनी से संभंध है उनसे तो कोई पूश्टाश नहीं हो रही और बेकसूर लोगों को जूटे केस में फसाया जा रहा है मैं हुड़ा का कहना है कि पुलिस रहाई साथ तक तो चान बिन करती रही और उस वक्त उनका बेटा का सूरवार नहीं था लेकिन इसी वी आई ने मंत्री अभी मन्नू के इशारे पर मेरी बेटे को जूटा फसाया प्रतला विदान सुबा का असाथ गाउं सुर्खियों में बना हुआ है बतादे इस गाउं में सुबा और शाम राश्ट गान बज़ेगा असाथ गाउं देश में चौथा और हरियान में तीसरा ऐसा गाउं बनाया जह राश्ट गान बज़ेगा आपको बता दें कि हरियाना मेर आश्ट्रगान बजाने वाला असाव्टी बेशक तिस्रा गाउं बन गया है लेकिन ये तीनों गाउं फर्दाबाद लोकसभा के फितला विदानसवा शेत्र की ही है और केंद्री मंत्री ने विदीवत रिवन काटकर इसका शुबारम किया है और इसके साथ ही गाउं में सिसी टीवी कैमरों का भी शुबारम मंत्री जी ने किया फ्बीवी कलर्स फैमिना मिस इंडिया दोजार ठारा की रनर अरप मिनाक्षी चाधरी ने मुख्यमंत्री मनुला खर्टर से मलाकात की पंचुकला की रहनवाली मिनाक्षी चाधरी मुंबे में आजित मिस इंडियार 2018 में पहली रनर अरप के रूप में चुनी गई है और वहीं इस मौके पर मुखिमंत्री ने कहा कि पिछले पहले प्रदेश को लिंगानुपात की बुरी सिती के लिए बदनाम किया जाता था आज पंच्कला में शिक्षा मंत्री से मुलाकात करेंगे आपको बता दें सिक्षा मंत्री कंप्प्पूला टीचर्स के बीच मुलाकात मंगलवार को होनी थी एकि किसी कारण से मुलाकात नहीं हो पाई थी पता दे शिक्षा मंतरी और कंप्योटर टीचर्स की बीचे मुलाकात पंचकल अस्तित शिक्षा सदन में होगी और इस दरान कंप्योटर टीचर्स की मागों पर विचार किया जाएगा गौर्टलब है कि कम्प्यूटर टीशर्स लगातार बेतन बोड़ात्री का लेटर जारी करने की मांग कर रहे हैं प्रिवाड़े जुले के गाउ रतंथल के राज के सीनियर सेकेंडरी में पिछले साल करेब चेसो चात्र शिक्षा ले रहे थे पिछले डेड़ वर्षो से स्कूल में मैथ, फिजिक, सोशल साइंस तक के टीचर नहीं है ऐसे में ग्राम पंचायत ने अब फैसला लिया है कि अगर सरकार समय रहते स्कूल में शिक्षिकों की कमी पूरी कर दीती है तो ठीक है वर्ना उन्हें मजबूरन स्कूल को ताला लगाना पड़ेगा जर्जर जिला प्रशासन ने बहतर काम करने वाले विभागों को पृत्साहित करने के लिए अनूटी पहल शुरू की है जर्जर जिले की उपायक तो सोनल गोईल के मताबिक जलसर पर हर विभाग के कारे का मुलांकन होगा और बहतर काम करने वाले विभाग को स्टार डिपार्टमेंट ओफ दा मन्त का सम्मान दिया जाएगा और वहीं उपाय। तो सोनल गोय ने बताया कि जजज़ले में कई विभाग ऐसे हैं जो अपने अपने कारियों को काफी दक्षता के साथ कर रहे हैं लेकिन उने प्रतसाहिन नहीं मिल रहा उपाय। ने ये भी बताया कि इस पैसले का मकसद बहतर काम करने वाले संबंदित विभाग के करमचारियों और अधिकारियों का मनोबल बढ़ाना है। कि जल्द ही पूरी घटना का खुलासा कर आरोपे को गिफ्ट में लिया जाएगा। कि बता जा रहा है कि जॉक्टर ने मृतक बच्चे को उसके पिता को सौब दिया जिसके बाद बच्चे की दोनु टांगों को पकड़कर उसे कभी दिवार से तो कभी बिजली के खंबे से पटकता हुआ शम्शान की और ले जाने लगा। लोगों ने बच्चे को ध्यान से देखा तो लोग अपने आपको रोक नहीं पाई जिसको लेकर लोगों ने इसके जमकर पिटाए की और साथ ही पुलिस को मामनी की सूचना भी थी। पलिस से मागे पहुचकर बच्चे के शफ को कभ्जे में लिया और आरफ़्ी को भी पकड़ लिया है पुलिस ने पुश्टाच के द़रान यो तो साफकर दिया है कि बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ था फिलाल पलिस शफ को शमशान बे दिप्ताने की बात कहरा है प्रदेश में बदमाशों के होसले बलंद होते नजरा आ रहे हैं यम्ननगर से वजर्ग महिला के घर में खुसकर चूरी का मामला सामने आया है जहां दो यूवक महिला से किराय पर रहने के लिए एक अमरा पूछने आया थी और महिला से सुनी के कंगन चीन कर ले गए महिला के बेटे ने उन्हें पकड़ने का प्रियास किया लेकिन वो उसे धक्का देकर फरार हो गए फिलाल पुलिस मामला दर्च कर चुके है और यूवकी तलाश जारी है और यह रुकरें छोटे से ब्रेक के लिए जल्द हासिल हो यह होगा अमबाला रूर पर जमीनी विवात को लेकर दो गटों के लोगों में जगडा हुआ और एक गट ने हवाई फाइरिंग करते हुए यूवक पर तेज हत्यार से सिर्वकंदी पर हमला किया बता दे पीडित को असरकर एस्पताल पर प्चार के लिए दाखिल करवाए गया है बताय जा रहा है कि पीडित पुलिस में कॉंस्टेबल के पत पर कारत है अफलाल पुलिस ने बयान दर्ज कर मामने की दाश शुरू कर लिए पुलिस की मुही इमजारी है और इसी करम में पुलिस ने रतिया से वैज शुरू के बड़ा जखीरा बरामत किया पुलिस को इस सफलता रतिया के चिमूग गाउं के पास से मिली और जहाँ जाच के दरान पुलिस ने गाड़ी से वैज शुरू की बड़ी है बरामत की और वहीं पुलिस अधिकारियों के मताबिक पूर्व सोचना के अधार पर पुलिस ने इस गाउं से जाने वाले रूट की नाके बंदी की और वहां गुजरने वाले गाड़ीों के तलाशी शुरू कर दी तो अवे शराप के पेटियों से बड़ी गाड़ी को कब्से मिलिया पुर्वाना खंड के गाउं तेड़ के निवास्टी आमिर के मुबाइल पर एक मैसेज आया कि उसके खाते में करीब 99 करोड रुपे आये हैं आमिर का कहना है कि उसने अजबियाई में खाता खुला है लेकिन एट्रियम 12.16 में गुम हो गया था जिसकी उसने लिखे शिकाय भी दी थी और काफी समय से खाते में कोई लेंदेन भी नहीं किया गया और वहीं बैंकि मैनेजर का कहना है कि ये खबर अफवा है दिलिगर सरफरा बज़ार बे सोने की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई कमजोर वैश्विक संकित और स्थानी जैलर्स की ओर से घटी मांग के कार अंगोल 40 रुपे कमजोर होकर 31,360 रुपे प्रती 10 ग्राम का हो गया है बतादे सोने की कीमतों में करीब 300 रुपे तक की गिरावट देखने को मिली और विचान्दी इंडर्स्ट्रियल यूनिट्स और सिक्का निर्मातों की ओर से कमजोर उठान के चलते 50 रुपे गिर कर 40,300 रुपे प्रती ग्राम के स्थर पर आ गई है शेर बाजार बरत के साथ कारोबार कर बंध हुआ है और बंबाई स्टाउक एक्सचेंज का इंडेक्स SN6 15 रांक बढ़गर 35,378 के सरफ़ और नेशनल स्टाउक एक्सचेंज का इंडेक्स Nifty वचास अंकितेजी के साथ 10,706 के सरफ पर कारोबार कर बंध हुआ है वही नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर मिड़केप इंडेक्स 0.9 फीसद और स्मॉल कैप 0.7 फीसदी के बड़त पर बंद हुआ थालेट में चोल रही वर्ल्ड व्रैकिंग जी जितियू में भारत की तरफ से अमर्जीत लोहान ने तीसरा इस्थान प्राप्त किया हासी के रहने वाले अमर्जीत ने इंडोनेशिया के खिलाड़ी को माद दे कर कास्रे पदख जीता है देश और शेहर का नाम रोशन करने वाले अमर्जीत जब शेहर पहुँचे तो लोगों ने उनका जमकर स्वागत किया टेम इंडिया ने तमाम अटकलों को खारिज करते हुए इंग्लैंड दोरे की शांदर शुराद की तीन मैचों की टी-20 स्ट्रीज के पहले मकाबले में कुल्दीप केल राखुल की जोड़ी ने इंग्लैंड की टीम को पस्त कर दिया है और इस मैच में कलाई के जादू कर क खुल्दीप यादर की फिर्खी ने अंग्रेजों को गुटने टेकने पर मजबूर कर दिया हदादे कुल्दीप ने 24 रं देकर पांच विकेट जटके और इसके साथ ही क्यल राहुल ने 54 गेंदों का सामना करते हुए 101 रन बनाए इसमें 10 चौके और पाथ शक के शामिल है इंग्लेंड ने पहले बल्लबाजी करते हुए भारत के सामने 160 रनों का लक्षा रखा अवे राहुल की बहत्रीन पारी के दम पर भारत ने इस लक्षे को 18 दश्वलब दो ओवरों में दो बिकेट खोकर हासल कर लिया टीम इंडिया के कप्तान विराट कोली ने इंग्लेंड की खिलाफ पहले टी-20 इंटरनेशनल मैच में इतिहास रचाओ और टी-20 इंटरनेशनल में सबसे तेज दो हजार रन बनाने वाले बल्लबास बन गए कोली ने डैविड विली किपारी के सोलवे ओवर की आखरी गैन पर एक रन लेकर ये उख लब्धी हासल की है बतादे विराट ने बारवी गैन पर आर्ट फरन पूरा करते ही अपना नाम रिकॉर्ड्स बुक में दरज करा लिया खबर एक्सर सुफ लालत नहीं मुझे दीजे इजाज़त